यह तीन बड़े बड़े अलान हैं एक हर घर को 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली दो पुराने सारे बिजली के बिल माफ और उनका कनेक्शन बहा लोगा जितने पुराने लोग जितने कट गए सबका कनेक्शन बहा लोगा सबको सम्मान की जिंदिगी दी जाएगी और तीसरी च चीज 24 घंटे बिजली जाएगी पूरे देश में लगभग सबसे महंगी बिजली पंजाब में मिलती है क्यों पंजाब के अंदर बिजली बनती है पंजाब अपनी बिजली बनाता है जितनी बिजली पंजाब को चाहिए उससे ज्यादा बिजली पंजाब बनाता है उसके बावजूद सबसे महंगी बिजली पूरे देश में पंजाब में क्यों मिलती है दिल्ली में हम बिजली नहीं बनाते जरासी भी बिजली नहीं बनती दिल्ली में सारी बिजली हम दूसरे राज्यों से खरीदते हैं उसके बावजूद भी पूरे देश में क्योंकि बिजली कम्पनियों में और पंजाब के सरकारी सत्ता में गंदी साथगाट है और इस साथगाट की गंदी साथगाट की वज़े से पंजाब के अंदर बिजली महेंगी है इस साथगाट को खतम करना है और अगर ये साथगाट खतम हो गई और इन बिजली कमपनियों को हमने ठीक कर दिया तो जैसे दिल्ली के अंदर सबसे सस्ती बिजली है वैसे ही पंजाब के अंदर भी सबसे सस्ती बिजली हो सकती है पिछले एक साल से हम लोग अंदोलन कर रहे हैं एक डेड़ साल से भगवंत मान जी के चीमा साब के नित्रित्व के अंदर हमारे MLA हैं हमारे कारे करता हैं जितने पार्टी के लोग हैं एक डेर साल से पंजाब में अंदोलन कर रहे हैं कि बिजली सस्ती करो बिजली सस्ती करो बिजली सस्ती करो कितने धरने करे, कितने प्रदर्शन करे गाउं गाउं के अंदर लोगों के बीच में गए लोगों की समस्याइं सुनी लोग पंजाब में बहुत दुखी है हर जगे दुखी है अमरित सर में कैम्प लगाए जलंदर हो, बटिंडा हो लुद्याना हो, पठान कोट हो, ऊपर से ले लो, नीचे से ले लो, हर शहर के लोग बिजली से परिशान हैं अब पिंडों में चले जाओ हर पिंड के लोग बिजली के बिलों से परिशान है उस दिन भगवन जी मुझे बता रहे था इनका फोन आया एक दिन मेरे पास गला रोने का सब बना हुआ था इनका इन्हों ने बताया एक गरीब आदमी उसके घर में एक पंखा और दो बल्ब एक पंखा दो बल्ब उसके पचास हजार नौसो रुपए का बिलाया हुआ उसका वो बिचारा भर नहीं पाया उसकी बिजली काटके चले गए अब वो कैसे जीएगा आज बिना बिजली के कोई आदमी कैसे जी सकता है और सबसे ज़्यादा दुखी महिलाएं हैं क्यूं एक आदमी नौकरी करता है बिजनस करता है दुकान चलाता है पूरा महिना कमाता है कमाके घर आके अपनी बीवी के हाथ में पैसे रख देता है और पूरा महिना खर्चा अपना घर बीवी को चलाना पड़ता है महिला को चलाना पड़ता है हमारी बहन माताओं को चलाना पड़ता है कई-कई घर ऐसे हैं महिलाओं ने बताया जी हमारा महीने का आदे से ज़्यादा पैसा बिजली के बिल में चला जाता है अब कहां से खाएंगे कहां से अपने बच्चों को पढ़ाएंगे कैसे काम चलेगा सबसे ज़्यादा दुखी इस बात से महिलाएं हैं तो जिस तरह से दिली 2013 में जब पहली बार हम दिली में चुनाव लड़े थे दिली में भी यही हालत थी लोगों के अनाप्शना बिजली के बिल आते थे किसी के पचास अजार किसी का एक लाख लोग अपने बिजली के बिलों से परेशान थे उस वक्त की सरकार और बिजली कंपनियों में साठगाड थी जैसे पंजाब में वैसी वहां साठगाड थी आज मुझे कहते वे बड़ी खुशी है कि 6-7 साल की सरकार के बाद दिल्ली के अंदर 24 घंटे बिजली है और सबसे सस्ती बिजली है अब अपने को यही पंजाब में करना है पंजाब में सरकार बनेगी तो तीन तीन बड़ी बड़ी चीजें की जाएंगी आज मैं तीन घोशनाएं कर रहा हूँ हमारी जो पहली गारंटी है उसमें यह तीन घोशनाएं पहली घोशना आम आदमी पार्टी की पंजाब में सरकार पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार हर परिवार को तीन सो यूनिट तक बिजली मुफ्त देगी अब मुझे पता है कुछ पत्रकार काएंगे दिल्ली में तो 200 देते हो यहां 300 क्यों पूछोगे ना तो उसका जवाब है दिल्ली में हमारा जो स्ट्रक्चर है 200 तक हम फ्री देते हैं और 200 से 400 आधी रेट पे देते हैं तो उसको अमने यहां पे 300 यूनिट कर दिया 300 यूनिट तक बिजली हर परिवार को 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली दी जाएगी मुझे लगता है हमारी जो हमने कैलकुलेशन की है पंजाब के लगबग 80 प्रतीशत लोगों की 77 से 80 प्रतीशत लोगों की बिजली कब बिल जीरो हो जाएगा जैसे दिली में दिली में 73 प्रतीशत 73 परसेंट दिली के लोगों का बिजली का बिल जीरो आता है पंजाब में लगबग 77 से 80 प्रतीशत लोगों का बिजली का बिल जीरो आया करेगा बिजली आएगी 24 घंटे बिजली आएगी बिल नहीं आएगा दूसरा बड़ा एलान तीन एलान आज मैंने बोला तीन एलान दूसरा बड़ा एलान जैसा मैंने बताया ऐसे बहुत सारे लोग है जिनके अनाब शनाब गलत बिल आए है एक आदमी गरीब आदमी जिसके घर में एक पंखा दो बल्ब हैं उसका पचास हजार नौसो रुपए का बिल कैसे आ सकता है नहीं आ सकता बिल गलत है जान बूज के गलत बिल भेज़े जा करता है तो कहते हैं इतने पैसे दो एटेरा बिल ठीक कर दूगा करते हैं कि इतने पैसे दे तेरे पचास हजार का बिल रुपय मेरा को देदे तेरा बिल हमारे जेway फथम कर से कई गाउं के अंदर हमारे वालंटीर् स्थ odor आग एंनिद्धर हमारे छूद मेन गए ए ऐसे ऐसे गाऊं हैं जिसमें कई-कई हजार उपे के लोगों के बिल आए वो भर नी पाए बिजली काटके चले गए अब बिना बिजली के तो आजमी रह नी सकता सबने कंडीमा रखी है इसी लिए जितने पुराने बिलें डोमेस्टिक के जितने पुराने बिलें सारे माफ किये जाएंगे जिन जिन लोगों के पुराने पेंडिंग बकाया बिलें एरियर हैं डोमेस्टिक के सारे माफ किये जाएंगे और तीसरी सबसे बड़ी बात पंजाब में सरप्लस बिजली मिलती है पंजाब में ज़्यादा बिजली उत्पादन होता है कम खपत है उसके बावजूद भी बिजली कट लगते हैं इतने बड़े-बड़े कई-कई घंटों तक बिजली नहीं आती खेती के लिए बिजली नह तो यह तीन बड़े-बड़े ओलान है एक हर घर को 300 युनिट तक मुफ्त बिजली दो पुराने सारे बिजली के बिजली माफ उनका कनेकशन भाल होगा जितने कट गए सबका कनेकशन भाल होगा सब को समान की जिन्दिगी दी जाएगी और तीसरी चीज 24 घंटे में दिल दे जाएगे